होता है और लिखित में होता है, जिसके आधार पर जो देश की शासन व्यवस्था होती है या देश का जो भी शासन तंत्र है पूरा के पूरा जो फंक्शन करता है या चलता है देश, वो संविधान के ऊपर ही चलता है। इसे देश की सर्वोत्तम और आधारभूत विधि भी कहा जाता है। सर्वोत्तम मतलब संविधान से ऊपर कोई नहीं होता और आधारभूत मतलब सारी शासन की क्रियाएं प्रक्रियाएं जो होती हैं वो इसी पर बेस्ड होती हैं। ये नींव होता है किसी भी देश के शासन की। अगर और साधारण अर्थों में इसको समझें तो जिस देश का शासन जिन नियमों सिद्धांतों के अनुसार चलता है उन सिद्धांतों या नियमों के समूह को संविधान कहा जाता है। मतलब कोई भी अगर देश है वो देश किस तरह से काम कर रहा है, वहाँ चीज़ें किस तरीके से होती हैं, वहाँ कानून निर्माण कैसे होता है, वहाँ न्यायपालिका कैसे वर्क कर सकती है, वहाँ सरकार कैसे वर्क करती है, वहाँ अधिकारी कैसे वर्क करते हैं, इन सब चीज़ों को, इन नियम कायदों को बनाने वाला जो समूह होता है या इन सिद्धांतों का जो समूह होता है वही संविधान कहलाता है। तो आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा आखिर संविधान होता क्या है। वो वैश्विक सब सबसे बड़ी विधि, सबसे बड़ा कानून जो तय करता है कि कौन क्या करेगा, कौन क्या नहीं करेगा और चीज़ें किस तरीके से होंगी। तो ये होता है संविधान। देखिए भारत की बात करें तो भारत में संविधान को देखिए, भारत के अंदर संसदीय प्रणाली की सरकार वाला एक प्रभुता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। ये भारत है। यहाँ पर बहुत सारे शब्द आपको आए हैं, जैसे संसदीय प्रणाली की सरकार वाला पहला जो इंपॉर्टेंट शब्द आया है वो है, इसके ऊपर हम पूरे विस्तार से अगले वीडियोस के अंदर बात करेंगे, लेकिन अभी जो बेसिक जानकारी है वो मैं आपको दी देता हूं। देखिए संसदीय प्रणाली की सरकार वाला का मतलब ये होता है जो सरकार है वो संसदीय प्रणाली की होगी और संसदीय प्रणाली की सरकार के अंदर होता क्या है, सदन होता है, लोकसभा जैसे भारत के अंदर है लोकसभा है और राज्यसभा है, और उसमें से जो एक सदन होता है लोकसभा, उसके अंदर मंत्री परिषद होती है और जो मंत्री परिषद होती है वो जनता के द्वारा चुनी जाती है और मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। मतलब वो तभी तक काम कर पाती है जब तक कि जनता का उसके ऊपर विश्वास होता है या सदन का उसके ऊपर विश्वास होता है। सदन के विश्वास से आशय ये है भारत के अंदर कि उसके पास मेजोरिटी यानी कि बहुमत सदन के अंदर होना चाहिए। उसके पास जो पचास प्रतिशत जो कुल सीट है उसका पचास प्रतिशत से अधिक उसके सदस्य होना चाहिए, तभी वो सरकार काम कर पाएगी। तो ये है संसदीय प्रणाली, जहां संसद मतलब जो व्यवस्था होती है वो मंत्रिपरिषद ही पूरी व्यवस्था को देखती है और वो जो होती है लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो ये है हमारे यहाँ की एक तो संसदीय प्रणाली। दूसरा प्रभुता संपन्न। देखिए प्रभुता संपन्न का आशय ये होता है कि कोई भी देश जो अपने निर्णय खुद ले सकता है, उनको इम्प्लीमेंट कर सकता कर सकता है और वो अपने निर्णयों के लिए किसी और दूसरे देश के ऊपर किसी भी तरीके से डिपेंड नहीं होता और जो उसको करना होता है वो खुद ही करता है। तो वो क्या कहलाता है, सॉवरेन या फिर प्रभुता संपन्न।
तीसरा होता है समाजवादी। देखिए हमारे जो देश है उसको समाजवादी बनाया गया। समाजवादी मतलब देखिए एक समाजवादी तो जो पश्चिम यानी कि वेस्ट में इसका अर्थ लगाया जाता है भाई जो उत्पादन के समस्त साधन होंगे उन समस्त साधनों पर सरकार का नियंत्रण, ये होता है समाजवादी। लेकिन भारत में लोकतांत्रिक समाजवादी बनाया गया, मतलब हमने एक बीच का रास्ता चुना है। हमने ऐसा नहीं कि जो नियंत्रण सारी चीज़ों को पूरी तरह से नियंत्रित कर लिया है, जो उत्पादन के साधन होते हैं उनको नियंत्रित कर लिया है, ऐसा बिल्कुल नहीं। हमने बाजार के ऊपर भी कुछ छोड़ा है, कुछ हमने भी आ, कुछ सरकार ने उनको नियंत्रित, जैसे राशनिंग सरकार करती है, केरोसिन की राशनिंग करती है, इस तरह से कुछ शासन ने अपने पास रखा है। तो हमने बीच की व्यवस्था को चुना, तो ये समाजवादी का अर्थ होता है। तीसरा होता है धर्म धर्मनिरपेक्ष। देखिए जो हमारा देश है वो धर्मनिरपेक्ष यानी सेक्युलर है। हमारा कोई भारत का ऑफिशियल कोई धर्म नहीं है, हम सभी धर्मों के लिए समान आदर भाव रखते हैं, ये उसका अर्थ होता है। चौथा है लोकतंत्रात्मक। लोकतंत्रात्मक मतलब यहाँ जो सरकार है वो लोकतंत्रात्मक सरकार है, जनता के द्वारा चुनी गई सरकार है, ये होता है लोकतंत्रात्मक। और छठवां है गणराज्य। देखिए गणराज्य का मतलब होता है ऐसा देश जिसका राष्ट्राध्यक्ष या राष्ट्रपति यानी जो भी राज्य के अंदर सर्वोच्च होता है वो अगर उसका चुनाव होता है, वो निर्वाचित होता है, तो संबंधित देश गणराज्य कहलाता है। जैसे भारत के राष्ट्राध्यक्ष या भारत के जो मुखिया होते हैं वो राष्ट्रपति होते हैं और भारत के अंदर राष्ट्रपति चुने जाते हैं, तो भारत एक गणतंत्र है। लेकिन वहीं ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन एक गणतंत्र नहीं है, क्योंकि ब्रिटेन का जो मुखिया है वो महारानी है और वो वंशानुगत होती है, वो चुनी नहीं जाती, उनका चुनाव नहीं होता। तो भारत एक गणराज्य है। तो ये तो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो भारत की उसके बारे में थी। बाकी इनके ऊपर हम अगले वीडियो के अंदर जब हम संविधान की विशेषताओं को पढ़ेंगे तो और विस्तार से बात करेंगे। यह गणराज्य भारत के संविधान के अनुसार शासित है, मतलब जो भारत का संविधान है उसके अनुसार हमारा जो देश है उसका शासन व्यवस्था चलती है। बात करें भारत के संविधान की तो भारत का जो संविधान है वो संविधान सभा द्वारा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित हुआ था, यानी बनाया गया था। एक संविधान सभा बनाई गई थी और उस संविधान सभा ने छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनाया। और ये जो संविधान बनकर तैयार हुआ ये छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से प्रभावी हुआ और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से ही फिर हम भारत का गणतंत्र दिवस मनाते हैं। अब आप आशा है को समझ में आ गया हो कि गणतंत्र का मतलब क्या होता है या गणराज्य का मतलब क्या होता है। गणराज्य या गणतंत्र जो होता है, जब राष्ट्रपति या राष्ट्राध्यक्ष जो होता है वो निर्वाचित होता है यानी कि चुना जाता है, तब ही वो देश गणतंत्र या गणराज्य कहलाता है। प्रजातंत्र और गणतंत्र दोनों अलग अलग चीजें हैं। भारत के संविधान की बात करें तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जो है वो भारतीय संविधान के निर्माता है, क्योंकि जो प्रारूप समिति थी ये उसके अध्यक्ष थे और बहुत बड़ा योगदान भारत के संविधान को बनाने में बाबा साहेब अंबेडकर का रहा है। इसलिए इनको भारतीय संविधान का निर्माता या भारतीय संविधान का जनक या भारतीय संविधान के पिता के रूप में जाना जाता है और बहुत बड़ा नाम है संविधान के मामले में बाबा साहेब अंबेडकर का।
संविधान की जो मसौदा समिति, मसौदा का ये शुद्ध हिंदी शब्द है, इसका मतलब होता है प्रारूप। तो जो प्रारूप समिति या ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके अध्यक्ष जो थे वो डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर थे और इनके द्वारा तीन वर्ष तीन वर्ष मतलब दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन, लगभग लगभग तीन वर्ष हैं, लेकिन अगर पूरा एक एक दिन काउंट किया जाए तो दो वर्ष ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन के अंदर दुनिया का सबसे बड़ा, बेहतरीन और शक्तिशाली संविधान का निर्माण किया था। तीन शब्द आए, सबसे बड़ा, तो जो भारत का संविधान है वो विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, सबसे बेहतरीन है क्योंकि अभी तक ये फंक्शनल कर रहा है, अभी तक ये काम कर रहा है। हाँ, हालांकि इसमें अमेंडमेंट यानी कि इसमें बदलाव हुए हैं, इसमें संशोधन हुए हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि भारतीय संविधान को पूरी तरह से उठाकर एक तरफ कर दिया गया और फिर यहाँ पर जैसे अन्य देशों के साथ होता है, कई बार संविधान के ऊपर काम नहीं करते, सैन्य शासन लग जाता है और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती रहती। तो भारत के साथ ये कभी भी नहीं हुआ। काफ़ी शक्तिशाली है, मतलब जिसको जो काम दिया गया है वो काम अपना अच्छे से कर रहा है हमारे संविधान के द्वारा, तो शक्तिशाली संविधान है। संविधान दिवस जो है छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि छब्बीस नवंबर को भारत का संविधान बनकर पूरा हो गया था और ये हर साल मनाया जाता है। इसको संविधान दिवस या विधि दिवस के नाम से भी जाना जाता है, विधि दिवस के नाम से भी इसे जाना जाता है। छब्बीस जनवरी को का जो दिन होता है भारत में गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि इस रोज हमारा जो संविधान था वो बनकर पूरा हुआ था और लागू कर दिया गया था, तो ये गणतंत्र दिवस के रूप में भी हम मनाते हैं। अब और थोड़ा सा विस्तार में समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर संविधान क्या होता है। देखिए, जो ये वही दस्तावेज है जो राज्य के समस्त अंगों, कोई भी जो देश होता है, एक और चीज़ जो मैं टर्मिनोलॉजी है जो शब्द बताना चाहता हूँ कि जहाँ भी राज्य का आए तो पॉलिटी की अपनी टर्मिनोलॉजी होती है, पॉलिटी की अपनी भाषा होती है, और पॉलिटी के अंदर जब आप पढ़ रहे होते हैं तो राज्य का मतलब जो होता है वो स्टेट नहीं होता, या फिर जिसे प्रदेश कहते हैं शुद्ध हिंदी में, प्रदेश ना होकर उसके अंदर प्रदेश भी शामिल होता है, उसके अंदर देश पूरा शामिल होता है। तो जब भी हम राज्य की बात करें तो आप समझ जाएं राज्य से मतलब है पूरा देश की बात चल रही है, नहीं तो राज्य मतलब प्रदेश नहीं, केवल प्रदेश नहीं होता। तो राज्य के तीन प्रमुख अंग होते हैं। देखिए, लोकतंत्र में तीन प्रमुख अंग होते हैं। एक होती है विधायिका, दूसरी होती है कार्यपालिका और तीसरी होती है न्यायपालिका। तो ये तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनके ऊपर सारा जो स्टेट होता है वो फंक्शन करता है और यही होते हैं जो सारे के सारी काम करते हैं। देखिए, विधायिका जो होती है मतलब जो सदन होता है, संसद होती है या विधानसभा होती है, जो विधेयक बनाने का या कानून बनाने का काम जो करती है वो होती है विधायिका।
उस कानून को लागू करवाने का काम जो करती है वो होती है कार्यपालिका, मतलब जो कार्य का पालन करवाना सुनिश्चित करती है। और इसके अंदर शामिल होते हैं सारे मंत्री, प्रधानमंत्री सहित या मुख्य राज्यों के अंदर मुख्यमंत्री सहित। साथ में न्यायपालिका जो न्याय देने का काम करती है और जो विधेयक या कानून बने होते हैं इनका रिव्यू करने का जो काम करती है। ये तीन ही मेन वर्क होते हैं। जो जो पूरा फ्रेम होता है सरकार का उसके तीन ही मुख्य पार्ट होते हैं। पहला विधायिका मतलब कानून बनाना, दूसरा उस कानून को लागू करना और तीसरा उस कानून के आ, को रिव्यू करना और लोगों को न्याय देना। तो ये तीन मुख्य फंक्शन होते हैं। तो इन तीनों को शक्तियां प्रदान करने का कार्य कौन करता है? ये करता है हमारा संविधान। इन तीनों अंगों को संविधान की मर्यादाओं में रहकर अपने कर्तव्यों का निर्वहन करना होता है और ये बदला नहीं जा सकता, मतलब इसको नहीं कह सकते। अब देखिए, अगर ऐसा हो कि विधायिका अपनी मनमानी करने लगे या कार्यपालिका जो सरकार है वही अपनी मनमानी करने लगे या न्यायपालिका अपनी मनमानी करने लगे, तो कौन बताएगा भैया कि आपको कौन सा काम करना है और कौन सा काम नहीं करना। तो इसके लिए क्या पता है हमारा संविधान बनाया कि साहब न्यायपालिका ये काम कर सकती है, ये नहीं कर सकती, कार्यपालिका की शक्तियां या हदें ये है, कार्यपालिका ये कर सकती है, ये नहीं कर सकती, और विधायिका की हदें और विधायिका की शक्तियां ये है, विधायिका ये कर सकती है और ये नहीं कर सकती। ये बिल्कुल स्पष्ट होना जरूरी है। यदि स्पष्ट नहीं होगा तो फिर इन तीनों संस्थाओं में एक दूसरे के ऊपर टकराव आएगा और जो कि अच्छा नहीं होगा। तो ये इसके लिए संविधान होता है कि ये अपना काम ढंग से कर सकें और इनकी मर्यादाएं, इनकी सीमाएं बता सके कि भाई आपके पास ये काम करने का और ये आपका काम नहीं है। अगर आधुनिक युग की बात करें तो संसार का प्रथम लिखित संविधान जो था वो संयुक्त राज्य अमेरिका का था, यानी अमेरिका यू एस ए ने सबसे पहले अपना संविधान बनाया था। भारत का संविधान विश्व के किसी भी गणतांत्रिक देश का सबसे लंबा और लिखित संविधान है, तो इसकी बात हम कर चुके हैं बहुत पहले ही। इसके अंदर जो कुल हैं दो चार सौ पैंसठ अनुच्छेद, बारह अनुसूचियां और बाईस भाग हैं। देखिए अब आप यहां से कंफ्यूज हो सकते हैं कि कई जगह आपने लिखा देखा देखा होगा कि तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है, तीन सौ पंचानवे भी सही है और चार सौ पैंसठ भी सही है। अब ये कैसे सही है ये देखते हैं। देखिए कुछ अनुच्छेद ऐसे हैं जैसे कि बात करें अनुच्छेद उन्नीस, तो उन्नीस के अंदर उन्नीस का, उन्नीस खा, उन्नीस ग, ऐसे लेकर ही चलते हैं उन्नीस चा तक। तो ये अगर आप उन्नीस को एक ही अनुच्छेद मानोगे, उन्नीस का को भी वही, उन्नीस खा को, तो उन्नीस को अगर एक अनुच्छेद मानोगे तो उस दृष्टि से भारत के संविधान के अंदर तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं। लेकिन यदि उन्नीस का को एक, उन्नीस खा को दूसरा, उन्नीस गा को तीसरा, इस तरह से अगर काउंटिंग करोगे तो चार सौ पैंसठ अनुच्छेद भारत के संविधान में हो जाते हैं। तो ये काउंटिंग करने से इसी तरह से अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के अंदर बहुत सारे कम से कम पचास तीस चालीस करीब उसके अंदर वो है, क्योंकि पंचायतों से संबंधित अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस है, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें जुड़ी है। ये फिर उसके बाद ए बी सी डी और वो एच तक जाता है, फिर नगर पालिकाएँ जुड़ गई तो और भी बड़ा हो जाता है। इसी तरह से इक्कीस और इक्कीस का ये दो बन गए। अगर इक्कीस और इक्कीस का को अलग अलग गिनते हो तो ये दो अनुच्छेद है, लेकिन इक्कीस और इक्कीस का को एक ही गिनते हो तो गिनती के हिसाब से तो एक अनुच्छेद है। तो एक अनुच्छेद के हिसाब से तीन सौ पंचानवे है, लेकिन अलग अलग गिनती के हिसाब से चार सौ पैंसठ है। तो ये हमारे जो संविधान है उसके अंदर की बात है। इसके निर्माण में जो मूल संविधान, मतलब जब संविधान बना था उस समय कुल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे जो बारह भागों में विभाजित थे और उसमें कुल आठ अनुसूचियां थी। लेकिन वर्तमान के अंदर ये अनुच्छेदों की संख्या तीन सौ पंचानवे ही है या चार सौ पैंसठ, जो भी आप कह सके। भागों की संख्या भी बाईस है, लेकिन जो अनुसूचियां हैं वो आठ उस समय हुआ करती थी, वर्तमान में इनकी संख्या बारह है। अब बारह अनुसूचियां हो गई हैं। संविधान में सरकार के संसदीय स्वरूप की व्यवस्था की गई है। मैंने आपको बता चुका हूं संसदीय स्वरूप क्या होता है। जब लोकसभा होती है, राज्यसभा होती है और जो मंत्रिपरिषद होती है वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, तो वो कहलाती संसदीय व्यवस्था, जिसकी संरचना कुछ अपवादों के अतिरिक्त संघीय है। यहाँ एक और इंपॉर्टेंट शब्द आया, संघीय। संघीय क्या होता है? देखिए, जब राज्य और केंद्र अलग अलग होता है तो वो कहलाता है संघीय। आप देखें मध्य प्रदेश, आप भारत के अंदर देखेंगे तो एक तो भारत में केंद्र की सरकार होती है और एक संबंधित राज्यों में राज्य की सरकार होती है, और ये जो व्यवस्था कहलाती है ये संघीय व्यवस्था कहलाती है। जब केंद्र के अंदर अलग सरकार हो और राज्यों के अंदर अलग सरकार हो, तो मध्य भारत के अंदर ये स्थिति है, आ, में अलग, केंद्र में अलग सरकार है और राज्य में अलग सरकार है, ये व्यवस्था संघीय व्यवस्था कहलाती है। तो जो भारत है उसकी जो व्यवस्था है वो संघीय है। केंद्रीय कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख कौन है? राष्ट्रपति। देखिए कार्यपालिका, फिर मैंने आपको बताया कार्यपालिका क्यों, जो काम करने को सुनिश्चित करती है, और कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख मतलब संविधान के अनुसार जो प्रमुख है वो राष्ट्रपति है, लेकिन वास्तविक रूप से जो प्रमुख हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। राष्ट्रपति जो होते हैं वो नाम मात्र की कार्यपालिका होती है। जब हम पॉलिटी में आगे पढ़ेंगे राष्ट्रपति।